स्मार्टफोन वर्सेस DSLR, हमारे मन में काफ़ी सारी कंफ्यूजन अक्सर रहती है। DSLR कैमरास के साथ हम ज़्यादा एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, ज़्यादा लेंसेज अटैच कर सकते हैं। सेम टाइम स्मार्टफोन में हम डे बाय डे कहाँ से कहाँ आ चुके हैं। आज की डेट में एक से एक फ़ोन आते हैं एक से एक कैमरे के साथ, बट स्टिल DSLR वर्सेस कैमरे में जो डिफरेंस है ना, वो एक काफी बड़ा तो है ही। पर क्या Xiaomi इस गैप को कम कर सकता है या क्या DSLR को रिप्लेस कर देगा? क्योंकि Xiaomi ने कुछ कोशिश बहुत तगड़ा किया है। सारा कुछ एक्सप्लेन करता हूँ इस वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? मारो नाम से राकेश और आप इस चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें। Xiaomi ने 12s Ultra का एक कॉन्सेप्ट वीडियो शेयर किया है जहां पर लेंस यूज कर सकते हो प्रॉपर, जो कि मिररलेस कैमरा में होता है फोन के अंदर। मैं उन लेंसेज की बात नहीं कर रहा हूं जो अलग से हम लोग परचेज करते हैं, जैसे कुछ वीडियोस मैंने भी शो किया था कि कैसे हम लोग अलग अलग लेंसेज लगा के टेलीफोटो, मैक्रो लेंस, अलग अलग फोटो लेते हैं। एक्चुअली उन लेंसेज के साथ एक प्रॉब्लम है, जैसे कोई भी फोन आप देखते हो ना, ऊपर तो प्रोटेक्शन लगी, इसके पीछे मल्टीपल लेंसेज लगे होते हैं, उसके पीछे जाके सेंसर होता है सबसे नीचे। मान लो ये है कैमरे का सेंसर, इस पे लाइट जाती है, टकराती है और यहाँ पर इमेज बनेगी बढ़िया। जितनी अच्छी लाइट जाए, जितना बड़ा सेंसर हो, उतनी मस्त इमेज आएगी। लेकिन आपने देखा फोन के ऊपर कई सारे लेंसेज लगे होते हैं, लेंस से पार होके जाना पड़ता है लाइट को सेंसर तक। ये अच्छे क्वालिटी के लेंसेज होते हैं, इसमें कोटिंग की जाती है ताकि रिफ्लेक्शन कम हो और इमेज अच्छी आए। काफी कुछ मतलब ब्रांड कोशिश करते हैं, कोई जाइज के साथ पार्टनरशिप करता है, कोई कुछ करता है, तब जाके एक फोन तैयार होता है। इसके ऊपर आप अलग से जब लेंस लगा देते हो, यानी कि लेंस की लेयर की कोटिंग आपने बढ़ा दी और सारे लेंसेज आ गए उसके ऊपर। अब लाइट जब तक सेंसर तक पहुंचेगी तो इमेज जो होती है थोड़ी सॉफ्टर साइड चली जाती है। लेकिन जब बात आती है प्रोफेशनल कैमरा, DSLR या मिररलेस, इनके ऊपर से जैसे मैं ये लेंस हटा रहा हूँ तो ये नीचे देख रहे हो, ये क्या है? ये है सेंसर। कितना बड़ा है ना, फोन के अंदर काफी छोटा होता है। वैसे इस कैमरे में 35 mm का ये सेंसर है, यानी कि 1.3 इंच के आसपास। सेम टाइम मेरे पास थोड़ा बजट वाला एक कैमरा है जो कि कैनन 200D है, इसका सेंसर काफी छोटा है, तो ये फुल फ्रेम कैमरा नहीं है। जो ये वाला कैमरा मैं आपको दिखा रहा हूँ ये फुल फ्रेम सेंसर के साथ आता है। फोन में भी छोटे बड़े सेंसर होते हैं। फिर इसके ऊपर हम डायरेक्ट एक लेंस लगाते हैं और ये लेंस भाई मस्त अलग अलग होते हैं, कोई जूम करने काम आता है, कोई यहाँ पे जूम नहीं करेगा बट वहां पे अपर्चर काफी कम होता है, लो लाइट में मस्त वीडियो ले सकता है। कोई कोई वाइड एंगल आता है तो उसकी वजह से क्या होता है, आपको वाइड एरिया ले सकते हो, तो वो काम आता है। जैसे ये थोड़ा वाइड है तो यहाँ पे ऐसे व्लॉगिंग कर सकता हूँ मैं। हेलो दोस्तों, क्या हाल है, subscribe to my vlog channel Gyan therapy, tech channel Gyan therapy. यानी कि सिंपल था, एक DSLR था, DSLR में सेंसर है, वहां पे प्रोसेसर वगैरह इसमें भी होता है, इतना बड़ा जो बॉडी आप देख रहे हो। लेकिन इसके ऊपर हम अलग अलग लेंसेज लगाते हैं ताकि बढ़िया क्वालिटी की मस्त शार्प डिटेल्ड वीडियो या फोटो आ सके आपके पास। लेकिन जब बात आती है फोन की, फोन के साथ मजबूरी है भाई, फोन छोटा होता है, पतला होता है, उसको जेब में रख के हमको कहीं भी घूमना है। DSLR तो नहीं जेब में रख सकते ना, और फोन में इतनी जगह नहीं है कि हम बड़े बड़े जूम लेंस लगा सकें। लेकिन Xiaomi ने कुछ ट्राई किया। यहाँ पर याद है आपको थोड़े दिन पहले लॉन्च हुआ था Xiaomi 12s Ultra, India में लॉन्च नहीं हुआ था बट कुछ वीडियोस आपने जरूर देखी होंगी। इसका वीडियो दिया था मैंने, Mi 11 Ultra आया था लास्ट ईयर और इस साल आया Xiaomi 12 Pro। और Xiaomi ने रिसेंटली लाइका के साथ पार्टनरशिप करी है। लाइका जर्मन बेस्ड कंपनी है भाई, कैमरा बनाती है, लेंसेज भी। फिर उनके पार्टनरशिप के साथ पहला फोन आता है इनका Xiaomi 12s Ultra। लेकिन Xiaomi का कहना है भाई बिहाइंड the scene ये मस्त मेंटोस खा के दो दो काम कर रहे थे एक साथ। एक तरफ 12s Ultra तैयार हो रहा था, एक तरफ इनका कॉन्सेप्ट फोन तैयार हो रहा था। इन्होंने पता क्या किया, ये है 12s Ultra। यहाँ पर आप देख रहे हो दो कैमरा है, एक मेन अल्ट्रा वाइड और साथ में ये पेरिस्कोप कैमरा है। और ये है Xiaomi का 12s Ultra concept जो कि इन्होंने शो किया। यहाँ पे देखो बीच में आपको सेंसर नहीं दिख रहा है, बाकी बगल में दो कैमरे हैं मेन और अल्ट्रा वाइड। तो यही वो सेंसर है, जैसे मैंने DSLR में कॉन्सेप्ट दिखाया ना, सेंसर के ऊपर डायरेक्ट हम क्या करते हैं लेंस लगाते हैं, सेम इन्होंने स्मार्टफोन में लेकर आए हैं। इसी सेंसर के ऊपर एक अडेप्टर आएगा और लाइका के एम सीरीज के जो लेंसेज है ना वो डायरेक्ट अटैच हो जाएंगे। एम सीरीज बेसिकली लाइका वाले क्या होते हैं, ये ना कॉम्पैक्ट लेंसेज होते हैं, यानी कि एक मिररलेस कैमरे का लेंस आप लगा रहे हो सीधा किसके अंदर, फोन के अंदर। और ये सेंसर साइज वन इंच है, वन इंच काफी बड़ा होता है। हालांकि ट्वेल्व एस अल्ट्रा की मैंने जेरी रिग एवरीथिंग की वीडियो देखी थी, उसमें उन्होंने दिखाया था कि एक्चुअली ये वन इंच साइज नहीं है, पहले वाला कॉन्सेप्ट बेस होता था उसके बेस पे इन्होंने मेजर करके थोड़ा घुमा दिया आपको और वन इंच दिखा दिया है, बट ये स्मॉल साइज का है, नए तरीके से इसको मेजर नहीं किया गया। बट हाँ वो थोड़ा बड़े साइज का तो है। थोड़ी देर के लिए मुद्दा साइड में रखते हैं, लेकिन ये जो डायरेक्ट सेंसर है इसके ऊपर लेंस लगेगा, उसके बाद एक सॉफ्टवेयर होगा, कोई एप्लीकेशन होगी, उसमें जाके आप हिस्टोग्राम, एक्सपोजर कंट्रोल, यहाँ पे मैनुअल काफी सारे सेटिंग्स मिलेंगे आपको, और फिर आप बढ़िया बढ़िया फोटोज ले सकते हो। जूम लेंस यूज करोगे तो बेटर बोके आएगा। और हालांकि इन्होंने अपनी तरफ से कुछ फोटो शेयर किए हैं, जब फोन आएगा कभी बाहर ओरिजिनल रियल वर्ल्ड में तो, तो हम लोग प्रैक्टिकली टेस्ट कर देंगे। बट हाँ इन्होंने कुछ अपने सैंपल भी शेयर किए कि हम लोग ज्यादा जूम कर सकते हैं, ज्यादा बेटर फोटो ले सकते हैं, ज्यादा बेटर लो लाइट फोटो ले सकते हैं, because एक प्रॉपर लेंस यूज कर पा रहे हो ना, जो कि फोन के अंदर मतलब कमी हो जाती है कि हम मजबूरी में यूज नहीं कर सकते, तो रिजल्ट तो बढ़िया आना चाहिए। अब आपके मन में एक सवाल आएगा कि क्या भाई हम ऐसे लेंस लेके पॉकेट में घूमते रहेंगे क्या, हमेशा लगाना पड़ेगा जब फोटो क्लिक करनी होगी? ये एक्चुअली डुअल कॉन्सेप्ट बेस्ड है। यहाँ पे जैसे दो कैमरे जो आपको दिख रहे हैं ना, ये मेन और अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा आप नॉर्मल कहीं भी यूज करो, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे आप नॉर्मल फोन यूज करते हो, मेन अल्ट्रा वाइड एंगल की फोटोज क्लिक करते रहो, और वैसा ही इन्होंने बीच में लगा दिया है। इस पे जब मन करे आपको एक अलग से लेंस लेके घूमना पड़ेगा, थोड़ा प्रोफेशनल फोटोग्राफी बेसिकली टारगेट कर रहे हैं। और कहीं ना कहीं आपको ही पता है मी इलेवन अल्ट्रा तो मैंने अच्छे से टेस्ट किया गया था भाई, फोटोज सच में इसकी बहुत अच्छी थी। बस सवाल इसके साथ वो फंस गया था कि Xiaomi brand है, इतना पैसा क्या इस ब्रांड पे लोग क्योंकि आईफोन या फिर सैमसंग प्रेफर कर देते हैं, और सॉफ्टवेयर अपडेट भी इतने अच्छे नहीं आते। लेकिन हाँ भाई कैमरा तो इसका सच में लाजवाब था, तो इसी को नेक्स्ट लेवल पे ले गए यहाँ पे, चाहे नॉर्मल फोटो क्लिक करो चाहे DSLR वाला लेंस लगा के क्लिक करो, मस्त। और सवाल आता है फिर मन में एक, क्या ये कॉन्सेप्ट एक DSLR को रिप्लेस कर सकता है Xiaomi का कॉन्सेप्ट, क्या ये काफी है? या मल्टीपल सवाल है। पता कैसे, ये एकदम यूनिक कॉन्सेप्ट है, बट एकदम ऐसी मिलती जुलती चीजें आपने शायद सुनी होगी। जैसे सैमसंग का एक फोन आया था, उसके अंदर ये जैसे साइबर शॉट कैमरे नहीं आते सोनी वाले, वैसे वो बाहर आता था, जूम करता था ऑप्टिकली और वो फोटो क्लिक करता था। उसके बाद मैंने रिसेंट एक गैजेट सीरीज में वीडियो दिया था, 2015-16 वाला प्रोडक्ट है वो, बट मैंने अभी वीडियो दिया था रिसेंट मंगा के सेवन थाउजेंड का। आप नॉर्मल फोन के साथ वो क्लैंप हो जाता है, वो व्यू फाइंडर का भी काम करता है, फोटो क्लिक करने का भी काम करता है, वो एक्स्ट्रा अटैचमेंट है। मतलब नॉर्मल फोन यूज करो, चाहे उसको जेब में लेके घूमते रहो, जब मन करे अटैच कर लो। बेस्ट पार्ट पता क्या है, ऐसे मुझे कहीं झांकना है, फोन का व्यू फाइंडर यहाँ रखो, ऐसे करके झांक लो भाई क्या चल रहा है उधर। <laughs> तो ये भी एक चीज है। लेकिन मैंने इससे कुछ फोटोज क्लिक करी भाई, इसका मतलब ठीक है, जितने हजार का ये खुद है उतने हजार के फोन से बेटर फोटो वीडियो दे रहा है ये। उस टाइम के हिसाब से सच में काफी एडवांस था। इसको ना अभी नए तरीके से बनाना चाहिए इनको। तो आज की डेट में अगर रिन्यू होके आए तो डेफिनेटली ये काम का हो सकता है, बट अभी तो नहीं। तो सैमसंग वाला कॉन्सेप्ट भी इतना आगे नहीं जा पाया और तब चीजें इतनी एडवांस भी नहीं थी। अब xiaomi क्या कर रहा है, थोड़ा एडवांस कर रहा है इसको, डायरेक्ट सेंसर के ऊपर लगा रहा है यहाँ पे आपका ये लेंस, तो डेफिनेटली रिजल्ट बेटर होंगे। और बहुत ही इंटरेस्टिंग और कूल कॉन्सेप्ट लगा मुझे। सवाल वही आते हैं मन में कि फोन होता है भाई, हम कहीं भी ऐसे घूमते फिरते कहीं भी फोटो क्लिक कर लेते हैं। एक DSLR क्या होता है, प्रोफेशनल्स के लिए यूज होता है। मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ, मैं यूज कर रहा हूँ, बेटर क्वालिटी की वीडियो फोटो निकाल सकते हो जो कि स्मार्टफोन से काफी आगे है, लेकिन मैनुअल सेटिंग यूज करना पड़ेगा आपको। बहुत बड़ा डिफरेंस है, DSLR बहुत आगे होता है। तो xiaomi का कॉन्सेप्ट अच्छा है, बट ऐसा DSLR को रिप्लेस करना आसान नहीं है। पास पहुंच जाए वही बहुत है, क्योंकि किसी वजह से फोटो तो चलो आप बेटर करवा लोगे, जूम करवा के चीजें इंप्रूव कर लोगे, लेकिन एक स्मार्टफोन वीडियो प्रोसेसिंग में इतना एडवांस होना बड़ा मुश्किल हो जाता है, जहां पे एक DSLR बहुत ज्यादा एडवांस हो जाता है। और फोन अपनी जगह बहुत एडवांस है, फोन के अंदर जो प्रोसेसर है इतना कैपेबल है, इतना पावरफुल होता है आजकल कि वो कर बहुत कुछ सकते हैं, लेकिन फोन के साथ एक लिमिटेशन आ जाती है। इतना सा फोन, इसके अंदर क्या क्या होता है, ये DSLR इतना बड़ा है, तो मिररलेस कैमरा, नॉर्मल DSLR, ये सब भाई पूरा डेडिकेटेड है उस काम के लिए। फोन का एक छोटा सा पार्ट वो कैमरे का काम करता है। सोचो आप, फ्यूचर में चीजें बहुत इंप्रूव होंगी एंड I am sure होंगी, लेकिन जब तक स्मार्टफोन इंप्रूव होगा DSLR की दुनिया भी कहीं ना कहीं आगे चली जाएगी। तो ये स्मार्टफोन वर्सेस DSLR जंग जारी रहेगी दोस्तों, लेकिन मुझे लगता है इस जंग के बीच में ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी, कुछ आपने सीखा होगा। और क्या ओपिनियन है आपका इस Xiaomi 12s Ultra concept smartphone के बारे में, कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। पर एक बात तो है भाई, कॉन्सेप्ट यूनिक था xiaomi, मतलब मस्त दिमाग लगा रहा है, और इनकी ये सीरीज कैमरा पे बहुत अच्छा काम करती है।